हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब घर में होंगे, सब ठीक होंगे, सब ज़बरदस्त होंगे। एक छोटी सी लेकिन बहुत ही इम्पॉर्टेंट अपडेट है। जी हाँ, JTET के विद्यार्थियों के लिए, JTET के परीक्षार्थियों के लिए एक बहुत ही बड़ी राहत की खबर है। उनकी जो वैलिडिटी थी सात साल से बढ़ा करके यहाँ पे नौ साल कर दिया गया है। ऑफिशियल नोटिस है, आप देख लीजिए। यहाँ पे अलग अलग न्यूज़ चैनल वाले ने भी कवर किया हुआ है इसको। मौजूदा JTET की जो यहाँ पे वैलिडिटी है अब उसकी मान्यता नौ साल कर दी गई है। उसके बाद हम लोग देख लेते हैं कि ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है इसमें क्या है। यहाँ पे आप देख लीजिए ग्यारह नौ दो हज़ार बीस की, ग्यारह सितंबर दो हज़ार बीस की ये नोटिस है। यहाँ पे सचिव स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग झारखंड रांची। उसके बाद यहाँ पे क्या लिखा हुआ है ये भी आप पढ़ लीजिए। झारखंड अधिविद्य परिषद द्वारा रांची में आयोजित JTET परीक्षा के प्रमाण पत्र की वैधता सात वर्ष की निर्धारित की गई थी। उक्त प्रमाण पत्र की वैधता अवधि समाप्त हो रही है। जी हाँ, जिनकी अवधि सात साल रखी गई थी और बहुत पहले कैंडिडेट ने परीक्षा दिया हुआ था, उसके बाद अभी उनकी अवधि समाप्त हो रही है। और यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि उल्लेखनीय है कि वर्तमान में कोविड नाइन्टीन महामारी का प्रसार जारी है। जी हाँ, कोविड नाइन्टीन महामारी का प्रसार जारी है, इसलिए इस साल अभी तो फ़िलहाल जितनी दिन से यहाँ पे कोविड का प्रकोप जारी है उतने दिन तक तो कोई वैकेंसी नहीं निकल रही है और आने वाले समय में क्या होगा नहीं होगा ये कोई नहीं जानता। इसलिए गवर्नमेंट को ऐसा लगा कि उनकी जो अवधि है सात साल से बढ़ा करके नौ साल कर देने से उन सबको वह एक राहत की खबर मिलेगी, राहत भरी सांस लेंगे वो लोग। यहाँ पे आप देख लीजिए, तदनुसार उक्त प्रमाण पत्र की वैधता दो वर्ष के लिए विस्तारित किए जाने के संबंध में प्रस्ताव तैयार कर आवश्यक कार्रवाई की जाए। जी हाँ, यहाँ पे देख लीजिए जगरनाथ महतो जी जो कि यहाँ पे स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता तथा उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग झारखंड रांची के जो मंत्री हैं, इनका साइन हो चुका है। अब आप समझ लीजिए कि जिनकी भी वैलिडिटी यहाँ पे JTET की सात साल की थी, अब सात साल से बढ़ कर के नौ साल कर दी गई है वैलिडिटी। तो एक बहुत ही बड़ी और अच्छी खबर है उन सारे परीक्षार्थियों के लिए जो JTET के परीक्षार्थी हैं, उसके बाद टीचर बनने वाले हैं। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए ताकि आने वाले समय में इससे रिलेटेड और भी कोई नोटिफिकेशन मिलती है तो आप तक जल्द से जल्द कन्वे किया जा सके। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।